अर्विन केच जिवाल ने रविवार कोमरित सर्वे रोडशो किया। इस दौरान उनके साथ भावी सीएम भगवंत मान भी मौझूद रहें केच जिवाल के इस रोडशो में लोगों का भारी हुजूम देखने को मिला। और वहीं रोडशो के दौरान शक्ती प्रदर्शन करते हुए भगवंत मान और केच जिवाल ने जनता काभार जटाया। रिपोर्ट देखिए। पांच राजियों में हुए विधान सभा चुनाव के नतीज़े आ चुके हैं। अब राजियों में मुख्यमंत्री की ताजबोशी की बारी है। इस कड़ी में पंजाब में आप पाठी के मनोनित सीएम भगवंत माल 16 मार्च को सीएम पद की शपत लेंगे। वहीं इससे पहले आपने आज अमरित्चर में जीत का जश्न मनाया। पंजाब विधान सभा चुनाब में मिली एतिहासिक जीत के बाद आम आदमी पाठी ने अमरित्चर में में मेगा रोडशो किया। अमरित्चर में आम आदमी पाठी की ओर से निकाले गए विजय जुलूस में आप संयोजक, अर्विंत केजरिवाल और पंजाब के भावी सीएम भगवंत माल शामिल हुए। इस विशाल जुलूस में आपके सभी विधाई को समेथ कारेकरता शामिल हुए। सडक के दोनों और कारेकरताओं की भारी भीड उम्री। इस दोरान आप संयोजक और दिल्ली के सीएम अर्विंत केजरिवाल और भगवंत मान ने पंजाब की जनता को धन्यवाद गिया। अमरित सर की कजहरी चौक से आम आदमी पाटी का विजय जुलू शुरू हुआ। इस दोरान सुरक्षा के पुखता इंतजामात किये गए। वहीं से पहले प्रचंड जीत के बाद आज आपके सयोजक अर्विंत के जुरिवाल अमरित सर पहुचे और हर्मिंदर साहिम में दर्शन की। इस दोरान उनके साथ पंजाब के भावी सीयम भगवंत मान भी मौजूद रहे। भगवंत मान को विधायक दल का नेदा चुन लिया गया है और 16 मार्च को वो मुख्यमंत्री पद की शपत लेगे। आपने इस चुनाम में प्रचंड बहुमत हासिल की। पंजाब के पूरे इतिहास में किसी एक पाटी की यह सबसे बड़ी जीत मानी जा रही है। इससे पहले 1992 में कॉंग्रिस ने 87 सीटे जीती थी। लेकिन 2022 में आपकी यह जीत सिर्फ नंबर के लिहाद से बड़ी नहीं बलकि अर्विन केजरिवाल के नितरुत वाली आप पाटी की सुनामी में बड़े-बड़े सियासी दिगज धारश्राई हो गए। लगभग एक तरफा रहे मुकाबले में आपने 92 सीटों पर जीत का परचम फहराया। 16 मार्च के दिन सफद नहीं लेंगे। उन्हें बाद में सफद दिलाई जाएगी। सफद ग्रेन से पहले आपके सयोजक अर्विन केजरिवाल ने रोडशो के जरीए एक स्टक्ति प्रदर्शन का जनता का अभार जताया। DESK REPORT, NETWORK 10